हमने लास्ट क्लास के अंदर क्या स्टार्ट किया था सर? Set off और carry forward. Set off and carry forward के अंदर क्या बोला था कि हम एक हेड की इनकम को दूसरे हेड की इनकम से setoff अगर करते हैं तो ऐसे setoff को क्या बोलते हैं बताइए? एक हेड के setoff को दूसरे हेड के setoff से अगर हम करते हैं तो ऐसे हेड को क्या बोलते हैं? ये था हमारा एक हेड, तो इसे क्या बोलते हैं हम? इंटर हेड। एक हेड के setoff को दूसरे हेड के setoff से करते हैं। तो अगर हम करते हैं एक सोर्स के दूसरे सोर्स से setoff को तो क्या बोलते हैं हम? इंट्रा हेड setoff बोलते हैं। तो ये इंटर हेड और इंट्रा हेड, इसके साथ साथ हमने कुछ एग्जाम्पल भी देखे थे और इंट्रा हेड और इंटर हेड setoff देख लिए थे। यानी सर मैं अगर आपके सामने एक क्वेश्चन लिखूं, बड़ी सीधी सी बात है, अगर मैं आपको बोलूं सेक्शन नंबर 70, सेक्शन 70 कहता है intra head set off. Section 70 कहता है intra head set off. Sir intra head set off क्या होता है? मतलब जैसे फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा रिमाइंड भी करा दूं, जो नए बच्चे होंगे उनको थोड़ा समझ में आ जाएगा। जैसे मेरा बिजनेस है और ये बिजनेस क्लॉथ का है, 5 लाख रुपए का मेरा प्रॉफिट, और एक और बिजनेस है ये मेरा स्टील का है और यहाँ पे मेरा 2 लाख रुपए का हमारा लॉस है। तो हमें जो टैक्स देना है ना वो 3 लाख पे देना है। तो जो ये माइनस कर रहे हैं ना that is called set off. और अगर मेरा लॉस इसकी जगह पे इंस्टेड ऑफ, अगर मैं थोड़ा एग्जांपल चेंज कर दूं यहीं पे, अगर मेरा ये 5 लाख ही है लेकिन लॉस मेरा 6 लाख है, तो यहाँ पे 1 लाख रुपए का लॉस बचा जिसको हम कर देंगे carry forward to the next year. यानी सर लॉ ने ये बताया हमें, लॉ ये कहता है, आ, कुछ बच्चों का रिक्वेस्ट आ रहा है शायद, लॉ हमें ये कहता है सर पासिंग के लिए कौन-कौन से चैप्टर करने हैं भाई, अभी बहुत टाइम है, आप पासिंग आराम से हो सकते हो, मैंने सब कुछ डाल दिए हैं और आप जाके देखेंगे कंटेंट के अंदर कि income tax को कैसे पढ़ना चाहिए, कौन से चैप्टर करना चाहिए, सारी वीडियो मैंने डाल दिया है, आप देखेंगे। फिर भी डाउट आता है मैं वॉइस एसएमएस के साथ सभी को कम्युनिकेट करता रहूंगा। सर हम बात करते हैं सर, रूल कहता था सर इंट्रा हेड के अंदर सर सेम ईयर में आप बिजनेस को setoff कर सकते हो। अब हम पढ़ने वाले हैं सर इसके एक्सेप्शन, सर इसके पढ़ने वाले एक्सेप्शन, बोर्ड पे ध्यान दीजिए, ये रूल के कुछ एक्सेप्शन है।
सर एक्सेप्शन का मतलब आप सेम हेड से setoff ही नहीं कर सकते सर, यानी intra head set off allowed ही नहीं है सेम हेड से। अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो बिजनेस में बहुत सारे कैटेगरी था जिसमें से मैं एक एक करके बिजनेस का मैं एक्सप्लेन करता जाऊंगा। जैसे बिजनेस की बात करते हैं, बिजनेस के अंदर हम बात करते हैं फॉर एग्जांपल आपका speculative business, speculative business, speculative business. Sir ये स्पेकुलेटिव बिजनेस होता क्या है? और जो मैं आज की क्लास में देखो जो पहले किया था वो तो एग्जाम में वो भी आ सकता है, लेकिन आज करेंगे उसी में से एक क्वेश्चन आएगा आपका, तो आप ध्यान से बिल्कुल सुनिएगा। तो स्पेकुलेटिव बिजनेस क्या होता है, एक एग्जांपल मैं लेता हूं आपके सामने, ध्यान से सुनिएगा। मैं बेसिक सा एक एग्जांपल लेता हूं। लॉ क्या कहता है, मान लो अभी हाल फिलहाल में आपने कई बार अपने लाइफ में सुना होगा कि इस प्रोडक्ट का शॉर्टेज हो गया, ये नहीं मिल रहा है। और बेसिकली नहीं मिलने से अगर मैं बात करूं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो पॉपुलर है ना वो प्याज का है। कई बार ऐसा हुआ था बीच में, अभी हाल फिलहाल भी हुआ था, प्याज सौ रुपये किलो तक हो गया था, मिलना बंद हो गया था, बहुत रेयर मिलने लग जाता है। सर ऐसा क्या होता है कि प्याज हमारा या कोई कमोडिटी प्रोडक्ट बोलते हैं बेसिकली क्या होता है, मान लेते हैं मैं एक वेजिटेबल सेलर हूं, एक वेजिटेबल सेलर, और मैं बहुत बड़े लेवल पे व्यापारी हूं, बहुत ले, बड़े लेवल पे, छोटे मोटे काम नहीं करता मैं, बड़े लेवल पे। और जितने भी सब्जियां हैं वो सब्जियां सारी आती है एक जगह होता है, और उस जगह को हम मंडी का नाम देते हैं, बेसिकली मंडी का नाम देते हैं हम। और मंडी की बात करें तो यहाँ पे दिल्ली के अंदर सबसे फेमस कौन सा है वेजिटेबल के लिए, सबसे क्या आ गया ये, सबसे फेमस है हमारा आजादपुर, ठीक है, बहुत बड़ी मंडी है आजादपुर। लेकिन मैं बोलूँ कि यहाँ सौ करोड़ रुपए की डेली टर्नओवर होती है तो नहीं होती होगी, कमी होती है। तो आजादपुर सब्जी मंडी एक बड़ी मंडी है जहां से पूरे ऑल ओवर मेरा मानना है कि दिल्ली को लगभग लगभग सप्लाई यहीं से ही होता है।
अब यहाँ पे कितने सारे दुकानदार होंगे, बहुत सारे यहाँ पे होलसेलर बैठे हुए हैं, रिटेलर तो कम है, यहाँ बहुत सारे क्या है सर, यहाँ बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अगर मैं होलसेलर की बात करता हूँ, बहुत सारे होलसेलर बैठे हुए हैं। अब मैंने क्या करा, प्याज की बात करते हैं, अनियन की बात करते हैं, हम प्याज की बात कर लेते हैं सर, कॉन्सेप्ट समझाना है, आलू प्याज पे ज्यादा ध्यान, हम प्याज की बात करते हैं। यहां पे एक लाख किलो, एक लाख किलो, वन लाख केजी प्याज आता है डेली, एक लाख किलो प्याज आता है डेली और वो सप्लाई होता है, धीरे धीरे बिकता है। मैंने इन सभी व्यापारी को फोन किया और मैंने इन सभी को बोला कि भैया मुझे ना प्याज लेना है, तो अवेलेबल होगा क्या? उसने बोला हाँ आने वाला है, सुबह माल आएगा, आप बताइए कितने लेने हैं। मैंने पूछा कि आपके पास माल कब तक आ जाता है? उसने बोला सर दस बजे तक सुबह, वैसे तो अर्ली मॉर्निंग आ जाता है, सुबह छः बजे माल आ जाता है, आप ले जाइए, कितने चाहिए आपको, दस बीस पचास किलो बताइए। मैंने बोला कि मंडी के अंदर मुझे करीब एक डेढ़ लाख किलो तक का प्याज चाहिए, डेढ़ लाख किलोग्राम प्याज चाहिए मुझे। मैंने ऑर्डर किया और मैं एक बहुत ही मान के चलो मंडी से हमेशा डील करता हूं तो मेरी इतनी रेपुटेशन है कि मेरे बोलने पे वो मान जाएंगे। बोला सर डेढ़ लाख किलो तो ज़्यादा हो जाएगा, डेली मार्केट का कंजम्पशन एक खपत एक लाख किलो तक आता है। मैंने बोला एक लाख किलो कब तक आप अवेलेबल? बोला हाँ अवेलेबल हो जाएगा। मैंने बोला सारे जितने भी एक लाख किलोग्राम प्याज है वो आप रख लीजिए, मैं पेमेंट आपको इवनिंग तक आके करता हूँ, शाम तक कर देता हूँ मैं आपको पेमेंट, या मैं दो दिन बाद आऊंगा, आप अपने पास रखिए, दो दिन में खराब थोड़ी ना हो जाएगा, मेरी इतनी गुडविल तो है ही, आप जानते ही हैं मुझे, तो आप रखिए, मैं दो दिन के अंदर आपके पास आता हूँ और अपना सारा सामान ले जाऊंगा, जो भी रखने का खर्चा हो जाएगा ना वो मैं दे दूंगा आपको, खर्चे की चिंता मत करिए। कैसे रुपए किलो पड़ेगा? उसने बोला सर इतना आप सारा ही ले रहे हैं तो भाव क्या है? भाव सिंपल सी बात है सर, पंद्रह रुपए किलो आपको पड़ेगा। नेक्स्ट डे आया, नेक्स्ट डे भी कॉल किया मैंने, मैंने बोला कि और प्याज मिल जाएगा क्या? उसने बोला हाँ मिल जाएगा, आपके पहले वाला भी स्टॉक रखा हुआ है। मैंने बोला कि एक लाख किलो और स्टोर कर लो। फिर से पंद्रह पंद्रह रुपए किलो मेरे को मिल गया। दो दिनों तक मार्केट में कहीं पे प्याज नहीं है, पूरे इन दिल्ली के अंदर प्याज है ही नहीं।
और जब पूरे दिल्ली में प्याज नहीं है तो हर कोई डिमांड कर रहा होगा सब्जी वाले के पास, भाई प्याज नहीं आया क्या? बोला नहीं प्याज नहीं आ रहा। किसी के पास अगर पुराना पड़ा हुआ है थोड़ा बहुत चार पाँच किलो बचा हुआ, तो वो पहले तो उसने बीस रुपए किलो बिका, तो बीस रुपए में भीड़ लग गई, उसने बोला भाई खत्म हो गया। फिर थोड़ा निकाला तीस, तीस में भी भीड़ लग गई उसके पास, क्योंकि मार्केट में है ही नहीं। उसने पचास रुपए किलो बेचा तो पचास रुपए किलो भी क्या हो जाएगा, बिक जाएगा उसका। तो तो ऐसे देखा जाए तो अब मेरे पास इन सभी डीलर के कॉल आने लग गए, बोले भैया आपका मैंने प्याज रख रखा है, सारे कस्टमर मेरी जान खा रहे हैं, बोल रहे भैया किसका रखा हुआ है, मुझे दे दो, मुझे दे दो। मैंने बोल दिया है कि बिक गया, लेकिन मान रहे नहीं अपना, आप सामान यहाँ से ले जाइए, नहीं तो परेशान कर रहे हैं हमें ग्राहक आके। मैंने पूछा कि अच्छा परेशान कर रहे हैं, कित, कितने रुपए किलो? बोल रहे हैं कि वो तो पता नहीं, बोल रहे हैं कि बीस, आप पच्चीस रुपए तीस रुपए किलो भी दे दो, तो लेकिन मैंने तो आपको बेच दिया है तो मैं कैसे दे सकता हूँ। मैंने कहा एक काम करो, आप मेरे लिए एक छोटा सा काम कर दो, मैं थोड़ा सा लेट हो रहा हूँ आने में, आप बड़ी सीधी सी बात है, एक छोटा काम करो, कोई भी आए ना मांगने के लिए तो उसे मना मत करो, आप इसको ना पच्चीस रुपए किलो ना बेच देना, मैंने भी बेचना ही है, आप पच्चीस रुपए किलो बेचो, पांच रुपए मैं आपको कमीशन दूंगा, चिंता मत करो, पांच रुपए मैं आपका भी दे दूंगा आपको, बस रख के, वैसे भी पहले तो कमा ही रहे हो ना, पंद्रह रुपए किलो बेचा है तो मुझे कमा ही रहे हो, पांच रुपए और ले लेना जो भी है, यानी मैं आपको बीस रुपए किलो के भाव से पेमेंट कर दूंगा आते ही, और आप पच्चीस रुपए किलो बेचो। मंडी के अंदर उसने अनाउंसमेंट कर दिया कि भाई पच्चीस पच्चीस रुपए किलो प्याज बिक रहा है, तो सारा प्याज इंस्टेंटली, क्योंकि जब किसी चीज का शॉर्टेज होता है ना तो घर वाले क्या करते हैं, एक किलो की जगह पे चार किलो खरीद लेते हैं। जैसे लॉकडाउन के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसी थी, लोगों ने बहुत ज्यादा ज्यादा खरीद लिया, तो कहानी यही आई। तो जैसे ही अब मेरे पास दो दिन का स्टॉक पड़ा हुआ है तो वो एक दिन में, एक घंटे में ही, दो घंटे में सारा बिक गया। सभी डिस्ट्रीब्यूटर को बोला मैंने कि भैया मैं प्याज लेने के लिए आ रहा हूँ। बोला प्याज लेने के लिए आ रहे हो, प्याज तो खत्म हो गया। मैंने बोला अच्छा प्याज खत्म हो गया, कितने प्याज बेचे? उसने बोला सर आपने ही बोला था दो लाख किलो थे, सारे प्याज बिक गए, दो लाख किलो प्याज बिक गए। मैंने बोला कितने रुपए? उसने बोला आपने पच्चीस रुपए बोला था, हमने पच्चीस बेचा है। मैंने बोला अच्छा आपने मुझे दिया था पंद्रह और पांच रुपए मैंने प्रॉमिस किया था, मैं प्रॉमिस कर रहा हूं, तो आपके हो गए बीस, तो दो लाख किलो आपने बेचा था तो बीस रुपए काट के फिर भी पांच रुपए बचते हैं, तो पांच रुपए के हिसाब से दो दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में डलवा दीजिए आप, क्योंकि पैसा तो इन्हीं के पास है पच्चीस रुपए किलो के हिसाब से। इनका बनता कितना था, पंद्रह मुझे दिया था, पांच मैंने कमीशन ऑफर किया था तो बीस, तो इसने पच्चीस रुपए से सब बेच दिया तो पांच रुपए मेरा था, तो मैंने बोला पांच रुपए एक किलो पे मेरी कमाई हो रही है, दो लाख किलो पे कितने होंगे, दस लाख रुपए, दस लाख रुपए मेरे अकाउंट में जमा करवा दीजिए। दैट इज ब्लैक मार्केटिंग जिसे हम कई बार बोलते हैं। अब यहां पे देखो मैंने दस लाख रुपए कमा लिया, और ये मेरा इंटेंशनली, मैं प्याज खरीदता नहीं इसको, मुझे पता था कि मैं अगर इसको होल्ड कर दूं ना दो दिन तक, तो दो दिन तक जैसे ही मैं होल्ड करूंगा ना तो ऐसी कहानी आएगी, सिचुएशन आएगी। मैंने एक रिस्क लिया और दो दिन होल्ड करने में क्या, मैंने दो दिन होल्ड करके थोड़ा बहुत माहौल बनाया और मैंने उसको दस लाख रुपए कमा लिया। तो जो ये कमाई है ना, ये कमाई रेगुलर नेचर की होती है कई लोगों की।
इसको बोलते हैं स्पेकुलेटिव इनकम। जो मैंने 10 लाख रुपए कमाया है ना, ये स्पेकुलेटिव। सर स्पेकुलेटिव इनकम वो इनकम होता है जो हम कमोडिटी में डील कर रहे हैं, लेकिन without physical movement of goods, मतलब सामान को बिना खरीदे और बिना बेचे आप पैसे कमा लेते हो, तो उसको क्या बोला जाता है, हमारा स्पेकुलेटिव इनकम बोला जाता है। ऐसा ही हमारा होता है शेयर बाजार के अंदर। शेयर बाजार के अंदर भी एक डेरिवेटिव का भी कॉन्सेप्ट होता है, आगे आप पढ़ोगे। और इसी तरीके से आपका होता है, जैसे मान लेते हैं, मैं सिंपल सी बात करूं, गोल्ड की बात करता हूं। गोल्ड आज पचास हजार रुपए तोला है। अगर आपको गोल्ड खरीदना है ना, तो गोल्ड खरीदने के लिए आपके पास अगर मान लो, सपोज करो, मैं अगर बात करूं, आपके पास अगर एक लाख रुपए है ना, तो आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। जबकि एक लाख रुपए में कितने तोले गोल्ड आएंगे आपके पास? दो तोला। लेकिन आप कितना खरीद सकते हो? सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो। अगर आप सौ तोला गोल्ड खरीद सकते हो, मेरे को सिर्फ एक लाख देना, और बाकी बोला कि जितना बाकी का बैलेंस बच गया ना, आप महीने के एंड तक दे दीजिएगा। मैंने एक लाख रुपए एक टोकन मनी दिया, सौ तोला गोल्ड मेरे नाम पे हो गया। इसी तरीके से क्या होता है, मैं बहुत सारा जब गोल्ड खरीद लूंगा कम पैसे देके ज्यादा, मार्केट में क्या हो जाएगा, शॉर्टेज। मेरे को गोल्ड दिया नहीं है उसने, बोला अगले महीने पैसे दोगे, अगले महीने ले जाना। ये सारा ऑनलाइन इलेक्ट्रॉनिक वे में ट्रांजैक्शन होता है, जिसे हम कमोडिटी मार्केट भी बोलते हैं, एमसीएक्स भी बोलते हैं जिसको हम। एक होता है हमारा एनएससी, एक होता है हमारा एनएससी तो हो जाता है हमारा शेयर बाजार के लिए, उसके साथ हमारा कमोडिटी होता है जिसे बोलते हैं एमसीएक्स, एक होता है एनसीडीएक्स। ये दोनों स्टॉक मार्केट के अंदर चलते हैं। तो यहाँ पे सट्टा बाजार ही चलता है। तो मैं कह सकता हूँ एक तरीके से मैंने सट्टा जुआ ही खेला वहां पे। तो ऐसे इनकम को बोलते हैं स्पेकुलेटिव है, ये हमारा बिजनेस ही। तो बोला गया sir speculative business, sir business अगर देखा जाए गवर्नमेंट के नजरिए से तो पब्लिक के भलाई के लिए तो नहीं लग रहा। तो बोला गया स्पेकुलेटिव बिजनेस क्योंकि ये एक्चुअल में बिजनेस इनकम है, ये है हमारा business income, but can not be set off, can not be set off from other business income. यानी सर ये जो हमें लॉस दे रखा है, स्पेकुलेटिव लॉस हुआ, तो ऐसे लॉसेस हमारे बिजनेस लॉसेस हैं। यहाँ पे तो सर सुनाया आपने कि एक बिजनेस दूसरे बिजनेस से setoff हो जाता है, सेम हेड का हो तो बिल्कुल ट्रू है, लेकिन इसके भी कुछ क्या सीख रहे हैं हम, एक्सेप्शन सीख रहे हैं सर। एक्सेप्शन के अंदर अगर स्पेकुलेटिव बिजनेस से लॉस हुआ तो वो सिर्फ setoff होगा सेम स्पेकुलेटिव बिजनेस से ही किसी तरीके से, ना कि किसी अदर बिजनेस से। सेम का मतलब मेरा शेयर बाजार में सट्टा बाजारी कर रहा हूं, वहां से लॉस हो गया, और दूसरी तरफ मैंने क्या करा, कमोडिटी के अंदर मैंने कोई सट्टा लगाया, वहां से प्रॉफिट हो गया, तो आपस में क्या हो सकता है, setoff हो सकता है। सर अगर इसका setoff नहीं कर पाए तो आपको क्या होगा सर, आपको होगा लॉस। लॉस अगर हुआ तो लॉस को आप क्या करोगे, लेकिन लॉस को carry forward करने के लिए कंडीशन रखा हुआ है सर इन्होंने कि आपको आईटीआर फाइल करना होगा, आईटीआर आपको फाइल करना होगा सर। आईटीआर फाइल का क्या डेट होता है हमारा? 31 तारीख होता है, 31 जुलाई, 31/7 तक आपको आईटीआर फाइल करना होगा। अगर आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया तो आप लॉस को भी carry forward नहीं कर सकते। आपका किस्मत इतना खराब चल रहा है कि लगातार कई सालों तक आपको लॉस जा रहा है, तो आपका हर साल का लॉस ना एक अपने आप में अलग इंडिविजुअल माना जाता है। इस लॉस को कब तक carry forward करेंगे सर? अगर लॉस हो गया, हमें प्रॉफिट हुआ ही नहीं आने वाले 20 साल 30 साल तक, तो क्या ये लॉस carry forward होता जाएगा? नहीं। इस लॉस को carry forward करने की एक एज है, सिर्फ और सिर्फ 4 साल तक। अगर 4 साल तक आप इसको setoff कर पाए तो ठीक है, अदरवाइज आपका ये लॉस क्या हो जाएगा, लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इस लॉस को आप carry forward भी नहीं कर पाएँगे, ठीक है, इस लॉस को भी carry forward नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ तक बात समझ में आया? तो स्पेकुलेटिव बिजनेस लॉस कौन सा होता है? वो लॉस जिसके अंदर हम प्रॉफिट तो कमा लेते हैं या फिर लॉस हो जाता है, जिसके अंदर गुड्स का हम फिजिकल मूवमेंट नहीं करते हैं। इस लॉस को दूसरे बिजनेस के, वैसे क्या था रूल 70 कहता है सर सेम हेड में setoff कर लो, लेकिन एक्सेप्शन आ गया सर, बिजनेस के लॉस को, ऐसे बिजनेस के लॉस को किसी अदर बिजनेस से setoff नहीं होगा, इसकी आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। लाइफ कितनी है इसकी सर? 4 साल। पहला एक्सेप्शन हमने यहाँ पे कर लिया। सर सेकंड एक्सेप्शन पे आते हैं, Exception number 2, specified business. Sir specified business कौन से हैं? वो बिजनेस जिनका ना बिल्कुल अलग ही काम करने का तरीका होता है, बिल्कुल अलग, जैसे होटल, जैसे आपका कोल्ड हाउस एग्रीकल्चर के लिए। कोल्ड हाउस क्या होता है, जैसे आप देखते हो ना सामान को रखते हैं, वेयर हाउस होता है, तो इसका भी बहुत बड़ा काम होता है जहां पे वो फ्रीजर, डीप फ्रीजर जिसे बोलते हैं, सामान रखते हैं, वेजिटेबल वगैरह, एग्रीकल्चर प्रोडक्ट को, एग्री कमोडिटी, क्योंकि आप देखते हो ना कई बार सामान बहुत दिनों तक खराब नहीं होता, तो वहां पे रखा जाता है। तो जिनका ये बिजनेस ही होता है किराए पे देते हैं, तो ऐसे बिजनेस को बोला गया कि भाई तुम्हारा बिजनेस बड़ा यूनिक बिजनेस है, ये स्पेसिफाइड आपका एक बिजनेस है। तो यहाँ पे भी बोला गया कि अगर कोई स्पेसिफाइड बिजनेस होगा तो इसका भी स्पेसिफाइड बिजनेस को सेम लाइन लिखा गया है यहाँ पे, क्या लिखा गया सर कि इस तरीके का बिजनेस के लॉसेस को Business income but can not be set off from other business. Sorry मैंने बिजनेस इनकम लिख दिया, बिजनेस लॉस लिखना था मुझे, ये थोड़ा सा गलत हो गया। हमारा बिजनेस लॉस की बात चल रही है तो लॉस पे चलेंगे, ठीक है ना। सेम लाइन मैंने यहाँ लिख दिया। सर क्या है हमारा यहाँ पे? बिजनेस लॉस। बिजनेस लॉस इसके अंदर स्पेसिफाइड बिजनेस के अंदर क्या आता है आप देखेंगे वहाँ पे जाके तो 35 एडी है सेक्शन, 35 एडी में सेक्शन लिस्ट है और इसके अंदर आपका स्कूल भी आ जाता है, आपका कुछ ऐसे बिजनेस जो मान के चलो बहुत जरूरी है, तो इस टाइप के बिजनेस को कहते हैं। तो इसके लॉस को carry forward करने के लिए भी आपको आईटीआर आपको फाइल करना है। अगर आपने आईटीआर फाइल ही नहीं किया तो सर भूल जाइए आपका लॉस carry forward होगा। सर इसकी लाइफ क्या है? लाइफ क्या है इसकी, यानी कितने सालों तक आप इस लॉस को carry forward, यहाँ पे आपका कितने सालों तक जाएगा? हर किसी के लिए नॉर्मली ना 8 ईयर है, ठीक है, हर किसी के लिए कितना है? 8 ईयर। लेकिन एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके लिए अनलिमिटेड भी है, उसमें से एक ये है स्पेसिफाइड बिजनेस जिसके लिए अनलिमिटेड है, एक अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन है। इसके लाइफ को मैं बाद में लिखूँगा, एक बार थोड़ा सा चेंजेस आया हुआ है, आप सिर्फ इसमें ये रखिएगा। दूसरा एक्सेप्शन कौन सा, स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी सेक्शन देखना चाहते हैं ना, क्या आता है सर? सेक्शन 35 एडी सेक्शन क्या आएगा आपका? 35 एडी आएगा। यहाँ तक देखिए कोई डाउट? कौन सी क्लास के लिए?
सर स्पेसिफाइड बिजनेस के लॉस कितने ईयर कैरी, अभी मैं बता देता हूं, रुक जाइए रुक जाइए, पहले हम बात करते हैं स्पेसिफाइड का, मैं अभी बता दूंगा। थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन है, थोड़ा अमेंडमेंट आया हुआ है, हाउस प्रॉपर्टी में भी अमेंडमेंट था, तो एक बार हम देख के कर लेंगे अभी। सर सेकंड स्पेसिफाइड के बाद सर तीसरा हॉर्स, बेसिकली ये है owing and maintaining, owing and sir ये भी बिजनेस था हमारा, स्पेसिफाइड स्पेकुलेटिव बिजनेस था। और मैं अगर होटल की बिजनेस की बात करूं तो वो भी हमारा बिजनेस ही है। एक कई लोगों का ऐसा काम होता है ओइंग एंड मेंटेनिंग, मतलब घोड़े को ट्रेनिंग देना, तैयार करना, तो वो भी एक तरीके का बिजनेस होता है जो कि पार्टिसिपेट करता है किसमें, हॉर्स रेसेस के अंदर। तो अब तो रेसेस का इतना ट्रेंडिंग मैं तो कभी गया नहीं, ना मैंने कभी देखा, तो मुझे तो पता नहीं है। दिल्ली के अंदर भी वैसे एक जगह है जहाँ पे बोलते हैं कि होता है, और मुंबई के अंदर कुछ जगह है जहाँ पे ये ट्रेंडिंग में रहता है, जहाँ पे बेट मतलब लोग बाग क्या करते हैं, सट्टा लगाते हैं एक तरीके से। तो जो वो जो वहाँ पे जो भी हॉर्स है उस हॉर्स को ट्रेन करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन होता है वो, तो उनके बिजनेस से भी लॉसेस हो सकता है। तो ऐसे बिजनेस से अगर लॉसेस हुआ तो ये बिजनेस भी एक यूनिक बिजनेस है। तो अगेन कहा जाएगा कि सर अगर ऐसे बिजनेस से लॉसेस हुआ तो इसका जो लॉस होगा उस लॉस को अगर आप चाहते हो ना कि setoff कर लो तो दैट इज नॉट पॉसिबल। उस लॉस को setoff करने के लिए नहीं किया जा सकता। अगेन मैं सेम लाइन रिपीट करने जा रहा हूं कि business loss but can not be set off from other business income. यानी सर अगर ओइंग एंड मेंटेनिंग का लॉस हुआ और अगर स्पेसिफाइड बिजनेस से प्रॉफिट हुआ, दोनों को setoff कर ले क्या? नहीं कर सकते सर। सर अगर ओइंग और मेंटेनेंस का हुआ और स्पेकुलेटिव का हुआ प्रॉफिट तो दोनों को setoff कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ये क्या देख रहे हैं हम, एक्सेप्शन केस देख रहे हैं। एक्सेप्शन था हमारा, ये क्या था हमारा, देखिए अभी तो ये चला हमारा सिर्फ बिजनेस के लिए, और भी एक्सेप्शन केसेस है, पहले यहां तक देखिए। आ, बच्चे कह रहे हैं मे बी नो लिमिट, हाँ मैं उसका बता रहा हूँ, इसका लाइफ का नो लिमिट है, अनलिमिटेड टाइम तक करा जाता है, कुछ अमेंडमेंट है वो एक बार देख लेंगे थोड़ा सा। सर इसके, इसके लिए लाइफ क्या है, आईटीआर फाइल करना है sir, yes sir ITR file करना है, और इसके लिए जो लाइफ है सिर्फ चार सालों का दिया हुआ है, इसके लिए लाइफ दिया हुआ है चार साल।
सर इसमें से ना एक क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा आपका कि ओइंग एंड मेंटेनिंग का मेंटेनिंग, या फिर आपका बोला जाएगा स्पेसिफाइड बिजनेस क्या होता है, इसको एक्सप्लेन करिए, इसके लॉस को setoff और carry forward करने के रूल बताइए। तो मैं लिखूँगा उसके अंदर आपका स्पेसिफाइड बिजनेस वो बिजनेस होता है या स्पेकुलेटिव बिजनेस वो बिजनेस होता है जो मैंने यहाँ पे डेफिनेशन लिखवाया है। इसको carry forward करने के लिए आईटीआर फाइल करना मैंडेटरी है। आफ्टर आई अगर हमने आईटीआर ड्यू डेट के बाद फाइल किया तो can not be loss carry forward. साथ के साथ इसकी एक लाइफ है, इसको हम कितने आगे सक्सीडिंग ईयर तक carry forward कर सकते हैं, जो कि मैंने लिखा चार साल या नो लिमिट है, वो लिखना पड़ेगा यहाँ पे सारा। एक टेबल के थ्रू भी मैं समझा दूँगा, अभी हम देख लेंगे। पहले यहाँ तक कोई दिक्कत है, यहाँ तक सब समझ में आ रहा है, हम सीख के आ रहे हैं, पता है ना आपको। सेक्शन इकहत्तर कहता है सर, इन सभी के सेक्शन अलग है, मैं सेक्शन मेंशन नहीं करता क्योंकि बच्चे फिर थोड़ा कंफ्यूज ना हो जाए। मैं कह रहा हूँ सेक्शन सेवेंटी यहाँ लिख दिया कि बोला गया इंट्रा हेड setoff. कल सो आपने सर यही सीखा था कि सेम बिजनेस की इनकम को बिजनेस की इनकम से setoff किया जा सकता है कभी भी, लेकिन उसमें भी एक्सेप्शन आ गया sir, same source of income same head से setoff नहीं हो रहा, कुछ ये एक्सेप्शन है जैसे स्पेकुलेटिव या स्पेसिफाइड या हॉर्स रेस का। सर और क्या क्या हो सकता है, चलिए आगे आते हैं। कितने हमारे एक्सेप्शन हो गए यहाँ, कितने हो गए, चौथे पे आ जाते हैं। Lottery income, sir lottery income और यहाँ पे कुछ और वर्ड है, क्रॉस पजल इनकम या कार्ड गेम, इस तरीके का जो इनकम, जैसे कि आप इसके अंदर आप आईपीएल भी रख सकते हो, इसके अंदर आप और भी जो कि सट्टा लगता है जहाँ पे उसे भी रख सकते हो। हालाँकि ये बिजनेस नहीं है, लेकिन आपका ये बोला गया कि ये जो इनकम है ना, कई लोगों का व्यापार भी रहता है, ये जो इनकम है ना, ये हमेशा इसका अगर लॉस हुआ तो can not be set off and, ध्यान देना, और can not be carry forward. Sir इसके लॉस को ना तो आप setoff करेंगे और ना ही carry forward करेंगे, यानी आपका लॉस हो गया तो हो गया। इसके ऊपर ना गवर्नमेंट क्या चाहती है कि गवर्नमेंट थोड़ा सा चाहती है स्ट्रिक्टनेस दिखाना। मान लेते हैं आपने कार्ड खेला, कार्ड समझते हो ना, ताश खेलना, ठीक है ना, आपने ताश खेला, ताश खेलने में देखा है कि बहुत लोग पैसे कमा भी लेते हैं, कैसीनो वगैरह में जो खेल के आ रहे हैं उसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है। लॉटरी कौन सा होता है, दिल्ली के अंदर तो लॉटरी नहीं है, लेकिन मुंबई में शायद अभी भी लॉटरी चलता है, और कई जगह तो मूवी में भी इसका जिक्र किया गया है कि दस रुपए का लॉटरी निकलता है और दस रुपए में फिर एक करोड़ रुपए बन जाते हैं कई बार, लेकिन वो जिन जीवन में बहुत कम ही टाइम आता है, पता चलता है दस के एक करोड़ बनाने में हमारे दो करोड़ भी चले जाते हैं।
तो सर ऐसे चीजों को ना गवर्नमेंट बैन करना चाहती है। क्यों बैन करना चाहती है सर? गवर्नमेंट का इंटेंशन है कि भैया इससे लोगों का घर बर्बाद हो रहा है, और ये बड़े लोग नहीं करते ज्यादा, छोटे तबके के लोग करते हैं, क्योंकि उनको करोड़पति जल्दी बनना है। जो बड़े ऑलरेडी करोड़पति है वो क्यों खरीदेंगे लॉटरी, बोलेंगे अपने बिजनेस पे ध्यान देंगे हम। तो ज्यादा से ज्यादा दिक्कत छोटे लोगों को आ जाती है, लेकिन फिर भी कई लोग इसके अंदर इन्वॉल्व रहते हैं। तो बोला गया भैया पनिशमेंट देंगे। जैसे मान लो दिवाली आया, कई लोगों को तो ऐसा होता है, पता नहीं मैंने देखा है कई, अब तो कम ट्रेंडिंग हो गया, दिवाली है, वैसे गांव रूरल एरिया में चलता है, दिवाली है तो भैया ताश खेलना पक्का है, होली है तो पीना पक्का है, मतलब ट्रेंड है, एक चीज ना डिसाइड कर रखा है कि इस टाइम पे ये काम हमें करना है। अब दिवाली है, उसने क्या करा भैया, दिवाली के अंदर सबसे पहले तो कार्ड खरीद के लाया, और कार्ड खरीद के लाया, कार्ड मान लेते हैं सौ रुपए का खरीदा उसने, और कार्ड खेलने भी लगा, तो कार्ड खेलने के बाद उसने जीत लिया, विन कर लिया। सर कार्ड खेलने के बाद उसने पांच सौ रुपए कमा लिए। अब पांच सौ रुपए कमा लिए, गवर्नमेंट बोलता है अच्छा आप गलत काम कर रहे हो, लेकिन हम आप टैक्स दोगे तो हम मान लेंगे आप सही काम कर रहे हो। आपका पांच सौ रुपए की इनकम है, तो नॉर्मली बोला जाता है कि भैया जब कभी भी आप इनकम कमाते हो तो उस इनकम को कमाने में जो भी एक्सपेंसेस लग जाते हैं उस एक्सपेंसेस को उस इनकम में से माइनस करिए, नेट करके आप क्या करिए उस पर टैक्स दीजिए। गवर्नमेंट आपने बोला सर मेरा प्रॉफिट कितना है पांच सौ का, माइनस कर देते हैं, मैंने क्या खरीदा, कार्ड खरीदा था, यानी ताश की गड्डी खरीदी सौ रुपए का, तो मेरा प्रॉफिट कितना हुआ चार सौ। गवर्नमेंट ने बोला नहीं ऐसा नहीं होता, आपकी इनकम बहुत यूनिक इनकम है तो आपको ये नहीं करने दिया जाएगा, और ये कितना रहेगा आपका पांच सौ रुपए रहेगा। और पांच सौ रुपए का साथ साथ बोला सर मेरी इनकम पांच लाख रुपए से नीचे है, मैं इंडिविजुअल हूं, एटी सेवन ए, आपको याद होगा ये सेक्शन भी पढ़ाया था आपने और बताया हुआ है। उसने बोला भैया कुछ नहीं मिलेगा आपको, पांच सौ रुपए पे सीधा तीस परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा और आपके लिए कोई बेनिफिट नहीं अवेलेबल है। तो यानी तीस परसेंट टैक्स जाएगा, कोई खर्चा माइनस भी नहीं कर सकते, ये स्पेशली प्रोविजन है इस तरीके से। तो कह, कहा गया था वैसे एक सोर्स से इनकम की दूसरे सोर्स से लॉसेस को setoff, तो ये इतना आ, मतलब कि स्ट्रिक्ट प्रोविजन बनाया गया कि आप लॉस को setoff तो भूल जाओ, carry forward भी नहीं कर सकते। आप मान लेते हैं कि आपने दिवाली पे सेम एक ही साल में दिवाली होली आता है, अलग अलग साल में आता है, एक ही साल में दिवाली पे आपने खेला पांच हजार रुपए जीत गए, और होली पे आपने दो हजार रुपए का नुकसान कर लिया, तो नेट में देखा जाए तो तीन हजार कमाए ना, गवर्नमेंट बोलेगा भैया नुकसान तुम्हारा है, प्रॉफिट प्रॉफिट हमारा है, तो जो पांच हजार रुपए पे आपने पैसे कमाए उस पांच हजार पे तीस परसेंट का सीधा क्या दे दो, टैक्स दे दो। और ये लीगली कैसीनो वगैरह में यही होता है, पहले ही वो टैक्स काट के आपको पैसे देते हैं। अब जो सामने आसपास देखा होगा पार्क वगैरह में खेलते रहते हैं, उनको तो पता ही नहीं चलता गवर्नमेंट को, तो उस इनकम पे ध्यान नहीं देना, क्योंकि अगर वो पकड़े जाते हैं तो जेल चले जाते हैं। और कैसीनो में जाओगे आप खेलने, ताश खेलने ही जाओगे, देखो एक पार्क में बैठ के खेल रहे हो ताश, अब पुलिस वाले आएंगे उठा के ले जाएंगे आपको। एक कैसीनो में जा रहे हो आप ताश खेलने के लिए, पुलिस वाले बाहर बोलेंगे खड़े रहेंगे कि किसी के साथ कोई दिक्कत ना हो जाए। दोनों जगह सेम है, फर्क ये वहां पे लीगल तरीके से गवर्नमेंट को टैक्स दिया जा रहा है, ये टैक्स नहीं देंगे तो मारो इनको, पार्क में जो खेल रहे हैं। तो ये कहानी है। तो सर एक ये भी एक्सेप्शन हमारा केस है, ये भी क्या है हमारा एक एक्सेप्शन केस है। सर अगला पांच, एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड इनकम या एग्जेम्प्टेड, मैंने एक नॉर्मली प्रॉपर सेटिंग नहीं बैठ रही था, मैंने बोल दिया सर इसका लाइफ अगर पूछोगे लाइफ कितनी है सर, जीरो ईयर की लाइफ है, इसकी कोई लाइफ नहीं है, ठीक है ना। एक आ गया क्या हमारा सर एग्जेम्प्टेड, एग्जेम्प्टेड क्या आया, एग्जेम्प्टेड हमारा इनकम, जैसे एग्रीकल्चर इनकम हिंदुस्तान में कहा जाता है कि किसान भगवान के समान है, किसान जो भी पैसा कमाएगा उसके ऊपर टैक्स नहीं लिया जाएगा, लेकिन किसान किसे कहेंगे उसकी भी डेफिनेशन एग्रीकल्चर में गिवन है, हर कोई किसान नहीं बन जाता। तो बोला गया सर किसान की इनकम पे हमारा होगा ही नहीं। किसान ने क्या करा, मान लेते हैं इसके टमाटर का बिजनेस है, टमाटो का बिजनेस है इसका, और बिजनेस के अंदर इसने क्या करा, खर्चा किया, पहले बेचा इसने पांच लाख रुपए का और इसके ऊपर एक्सपेंस करा था इसने, एक्सपेंस क्या होगा, वही बेसिक एक्टिविटी जो होता है हमारा, बोइंग का, सीडिंग का, जो भी सारा काम है वो सारा काम है, और वहां पे छह लाख का खर्चा आ गया, किसान का एक लाख रुपए का क्या हो गया, लॉस हो गया। और यहाँ पे किसान का एक बिजनेस और है सर, किस चीज का बिजनेस है, क्लॉथ का, और क्लॉथ का बिजनेस कितने का है सर, और उससे प्रॉफिट आया तीन लाख रुपए। किसान कहता है कि सर एक बिजनेस से मेरा नुकसान हुआ, दूसरे बिजनेस से मेरा फायदा है, अगर मेरा तो दो लाख रुपए मुझे क्या देना चाहिए टैक्स। तो गवर्नमेंट कहता है भाई ये वाला इनकम तो आपका पूरा अगर पांच लाख भी इनकम कमा लेते तब भी हम आपसे टैक्स नहीं लेते, क्योंकि ये तो कौन सा इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम, और एग्रीकल्चर इनकम क्या है, एग्जेम्प्टेड है। तो एग्जेम्प्टेड ऐसा कोई पार्ट हो जो कि एग्जेम्प्टेड वाला उससे लॉस हो रहा हो उसे भूल जाओ, वो तो वैसे भी प्रॉफिट में भी आप टैक्स नहीं दे रहे थे, तो लॉस की तो कोई टेंशन नहीं है। तो इसको आप setoff नहीं कर सकते, इनको setoff यानी इसके ऊपर आपको अलग से पूरे तीन लाख रुपए पे टैक्स देना पड़ेगा। तो हमने किस चीज का एक्सेप्शन देखा सर, एक्सेप्शन हमने देखा कि इंट्रा हेड setoff का। ऐसे हम अब और भी एक्सेप्शन देखेंगे किसका, इंटर हेड setoff का। पहले यहां तक बताइए कोई डाउट क्लियर है? चार इसमें से एक्सेप्शन पूछे जा सकते हैं। अगर आपका अब आता है ना क्वेश्चन कि सेक्शन 70 डिफाइन करिए, तो सेक्शन 70 में तो पहले बताएंगे हम छोटा सा वो डेफिनेशन क्या सर सेक्शन 70 का मतलब होता है ऐसा ही ऐसे इनकम या लॉसेस को सेटअप करना within a same source of income से जो हो रहा है और सेम हेड के अंदर होता है, इसके कुछ एक्सेप्शन केस है और ये चारों केस वहाँ पे आपको पॉइंट बाय पॉइंट एक्सप्लेन करके और पूरा लिखना होगा, तब जाके आपको छह नंबर पूरे मिलने वाले हैं। चलिए सर, सेक्शन सत्तर के बाद आ जाते हैं सेक्शन 71। सेक्शन 71 ये कहता है inter head set off. Inter head set off. Sir exempted की लाइफ, अरे एग्जेम्प्टेड इनकम की लाइफ अगर मान लो कुछ भी होता है तो वो तो इनकम ही नहीं मानी जा रही आपकी, income tax ही नहीं। income tax वाले बोलते हैं भैया ये इनकम नहीं है, तुम कमाए जाओ, हमें कोई मतलब ही नहीं है, तो इसकी कोई लाइफ नहीं है। आप कह रहे कि माइक में प्रॉब्लम, हाँ बस अभी तो ऑर्डर ही किया है, बता रहा है कि कल परसों तक आएगा तो ठीक हो जाएगा माइक। चलिए एक दो दिन की दिक्कत है, ज्यादा नहीं। Inter head set off, sir inter head set off क्या होता है? एग्जाम्पल पहले लेते लेते हैं। इंटर हेड setoff, सर हमारा जो है ना बिजनेस से, बिजनेस से हमारा लॉस है पाँच लाख रुपए का, और सर हाउस प्रॉपर्टी से इनकम है हमारा छह लाख रुपए का। अब ये हेड हमारा अलग है, ये हेड अलग है, तब भी हमें क्या करना है, एक लाख रुपए के ऊपर सिर्फ टैक्स देना है, यानी आपस में माइनस कर लिया, हेड बदल गया तो इसका मतलब क्या हो गया सर, ये हेड बदलने का मतलब हो गया ये इंटर हेड setoff हो गया, इंटर हेड setoff हो गया। तो अब इंटर हेड setoff बोला गया, लेकिन अब इंटर हेड setoff में भी एक्सेप्शन है कि आप इंटर हेड setoff भी नहीं कर सकते कुछ केसेस में। सर क्या एक्सेप्शन है वही देखते हैं। एक्सेप्शन क्या है sir? Sir exception number one, business loss can not be set off from salary. इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है कि सर बिजनेस के लॉस पहले, पहले हुआ करता था। बच्चे कह रहे हैं वॉइस ऊपर नीचे हो रहा है, हम इसको क्या करते हैं यहाँ लगा देते हैं।
कह रहे कि पहले हुआ करता था कि बिजनेस लॉस जो है ना, बिजनेस लॉस को सैलरी से setoff किया करते थे। यहाँ पे लोगों ने इसका बहुत बेनिफिट उठाया। तो गवर्नमेंट को जब पता चला यहाँ पे, तो उसके अकॉर्डिंगली, क्योंकि सबसे पहले जो अगर मैं बात करूं तो इंडिया में अगर टैक्स सबसे ज्यादा जो हेर फेर किया है ना किसी ने, तो रिलायंस को बोला जाता है। रिलायंस कंपनी शुरू से ही बदनाम रहा है। आप जानते हो कि रिलायंस कंपनी सबसे अमीर आदमी है, लेकिन टाटा का नाम लेने में और रिलायंस के नाम लेने में जमीन आसमान का अंतर है। टाटा का जब कभी भी कोई नाम लेता है तो एक रिस्पेक्टफुल तरीके से नाम लेता है टाटा का, और रिलायंस के ऊपर भरोसा नहीं करते। ये कुछ ना कुछ गलत सलत करके लोगों को लूटने का ही काम करता है शुरू से, चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो। तो इन ये किस तरीके से करते थे, स्टार्टिंग से इनका स्ट्रेटेजी हुआ करता था, प्लानिंग हुआ करता था। तो जितने भी अभी देखोगे ना, जैसे कि पहले फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं, जैसे पी चिदम्बरम है, कांग्रेस के टाइम पे, यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे 2008 के अंदर। ऐसे ही काफी सारे आपका प्रणब मुखर्जी, तो ये सारे जितने भी बड़े-बड़े नेता हैं ना, बड़े-बड़े आपके जस्टिस वगैरह हैं जो लॉ लिखते हैं, ये रिलायंस के एडवाइजर हुआ करते थे, टैक्स कंसल्टेंसी दिया करते थे। तो ये जो जितने भी होते हैं ना, ये टैक्स कंसल्टेंसी का काम करते हैं, एक उपाय बताने के करोड़ों रुपए ले लेते हैं ये। तो ये इनको एडवाइस भी देते थे। तो उस टाइम पे होता क्या था नॉर्मली देखना, हुआ ये कि बड़ी सीधी सी बात कही उन्होंने, कहा कि भैया आपका बिजनेस है, बोला हाँ है बिजनेस, और बिजनेस में आपने दिखाया सेल्स, सेल्स आपने दिखाया हजार करोड़ का, ठीक है सर। अब आपका ये टैक्स से तभी बच सकते हो क्योंकि बिजनेस इनकम है तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर हजार करोड़ में कोई आपका खर्चा है, मान लेते हैं आपका एक्सपेंस जो आ गया यहाँ पे, एक्सपेंस आ गया मान लो चार सौ का, तो तब भी आपके नेट प्रॉफिट कितने के निकल के आ गई छह सौ। एक ऐसा एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, तो छह सौ पे आपका तीस परसेंट हो जाएगा कितना, एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। तो एक सौ अस्सी crore not a small amount के गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़े। उसने सोचा कि यार यहाँ पे कुछ ऐसा करो कि खर्चा दिखाओ, कुछ ऐसा दिख करो कि यहाँ पे क्या दिखा दो आप, खर्चा दिखा दो। इसने उपाय क्या लगाया, उपाय ये लगाया कि भैया यहाँ पे एक काम करते हैं, सैलरी दिखा देते हैं, यहाँ पे हम दिखा देते हैं सैलरी। सैलरी मैंने दिखा दिया, मान लो यहाँ पे मैंने दिखा दिया टोटल छह सौ करोड़ का। अब मैंने एक व्यक्ति का सैलरी दिखा दिया तो हमारा प्रॉफिट क्या आ जाएगा। अब जब मैंने सैलरी दिखाया तो आपको पता है जिसकी भी सैलरी दिखाया उसका भी सैलरी क्या माना जाएगा, जिसका भी मैंने सैलरी दिखाया उसकी इनकम बनेगी। यानी रिलायंस कंपनी तो बच गया, लेकिन दूसरा तो टैक्स दे रहा था। तो रिलायंस कंपनी ने कुछ एम्प्लॉय को समझाया कि बोला भैया हम तुम्हारी सैलरी दिखा रहे हैं, और सैलरी दिखाने के बाद जितने भी इसके एम्प्लॉय थे, मान लेते हैं किसी एम्प्लॉय की इसने सौ करोड़ रुपए सैलरी दिया, तो सर एम्प्लॉय को भरना पड़ रहा था सौ करोड़ के ऊपर टैक्स। रिलायंस ने बोला ये सौ करोड़ रुपए मुझे दे दो आप वापस। बोला लेकिन सर आपने अकाउंट में डाल दिया था गवर्नमेंट के नजरों में तो मेरे पास सौ करोड़ आ गया है, तो आपको मुझे तो देना पड़ेगा। रिलायंस ने क्या करा, एक इसका फेक बिजनेस क्रिएट किया।
और इस बिजनेस से लॉस दिखा दिया सौ करोड़ का। एक बिजनेस क्रिएट किया जहाँ से लॉस दिखा दिया कितना, अब सौ करोड़ रुपए का बिजनेस, और सैलरी और बिजनेस पहले सेटअप हुआ करता था, तो अब जो हमारा एम्प्लॉय था, इस एम्प्लॉय का इनकम सैलरी से सौ करोड़ रुपए, इसी एम्प्लॉय का एक बिजनेस ऐसा इसने किया था जिससे कितने का लॉस, तो इसका प्रॉफिट कितना, क्या ये एम्प्लॉय टैक्स देगा? अब इसने यहाँ पे खर्चा भी दिखा दिया कितना, मतलब पूरा खर्चा भी दिखा दिया, क्या ये भी टैक्स दे रहा है? दोनों ही टैक्स नहीं दे रहे, दोनों ही लीगल काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गवर्नमेंट को लगा के सर यहाँ पे तो बड़ी दिक्कत आ रही है, ऐसे में तो हमें टैक्स देने में बड़े-बड़े बिजनेस में बहुत ज्यादा यहाँ पे पैसे को इधर उधर कर रहे हैं। कई बार रिलायंस क्या करती थी, इसको लोन के नाम पे पैसे दे देती थी। लोन के नाम पे क्या करती थी, जैसे इसको लोन दिया, इससे बिजनेस करवाया, इसका सारा पैसा बेड डेट्स करवा दिया और यहाँ बेड डेट्स ये बुक कर लेती थी या तो सैलरी के पॉइंट से। तो गवर्नमेंट ने इसको अलाउड ही मना कर दिया, बोला कि भैया इससे बचने का एक ही तरीका है, सामने वाले को अगर हम सैलरी दे रहे हैं तो उसके सैलरी इनकम से हम टैक्स वसूल सकते हैं, अगर वो सैलरी इनकम किसी और से setoff कर लेगा जाके। और सैलरी इतनी सारे setoff करने के लिए एक व्यापारी है जहाँ पे आप करोड़ों का लॉस दिखा सकते हो। हाउस प्रॉपर्टी से तो करोड़ों का लॉस नहीं दिखा सकते क्योंकि दो लाख मैक्सिमम लिमिट भी है, अदर सोर्स से कभी लॉस हो ही नहीं सकता, वहाँ से तो पैसा आता है। कैपिटल गेन आपके पास इतनी प्रॉपर्टी होगी नहीं पुरानी डेट की जो दिखा नहीं सकते। तो एक बिजनेस था कि मैं रातों रात बिजनेस खड़ा कर सकता हूँ, रातों रात नुकसान कर सकता हूँ मैं एक। तो गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया सर, आज के बाद सैलरी और बिजनेस कभी भी setoff आपस में नहीं होगा, तो इसको बैन कर दिया गया। तो मैं क्या सीख रहे हैं हम sir, intra inter head set off, inter मतलब एक दूसरे से setoff हो सकता है, लेकिन एक्सेप्शन में क्या रखा गया कि सैलरी कभी भी setoff नहीं हो सकता। सेम दूसरा क्या रखा गया सर, एक्सेप्शन नंबर टू, इसकी लाइफ वगैरह की मैं बात करूँ तो कोई लाइफ नहीं, हम एक्सेप्शन कर रहे हैं, मैं लाइफ वाला एक साथ ही चार्ट दिखा के सारा समझा दूँगा। नंबर टू बोला गया कैपिटल गेन। अब कैपिटल गेन तो दो तरीके के होते हैं ना सर, मैं इसको थोड़ा इधर ले आता हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा स्पेस दिखाना होगा। शिट, नहीं, कैपिटल गेन की बात करते हैं। तो सर कैपिटल गेन जो है, यहाँ पे दो तरीके का कैपिटल गेन होता है, एक होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है शॉर्ट टर्म। और मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं है कि आपका लॉन्ग टर्म क्या होता है, शॉर्ट टर्म क्या होता है, आपने पहले देख लिया। लॉन्ग टर्म में हमें इंडेक्सेशन मिलता है, शॉर्ट टर्म में इंडेक्सेशन नहीं मिलता। तो सर लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म है तो दोनों क्या, चाहे लॉन्ग टर्म हो चाहे शॉर्ट टर्म हो, है तो कैपिटल। तो बोला गया सर लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो, या आपस में setoff करने के लिए कुछ रूल है। बोला गया लॉन्ग टर्म जो है ना, ये ओनली setoff होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से, एलटीसीजी से। लॉन्ग टर्म होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से setoff, दूसरे से, लेकिन शॉर्ट टर्म को आजादी दे दी गई। शॉर्ट टर्म बोला कहीं से हो जाओ setoff, शॉर्ट टर्म कहीं से भी setoff हो सकता है। Short term can set off long term, long term और शॉर्ट टर्म। सर एक सिंपल से चार्ट बना लेते हैं इसका। देखो एलटीसीजी, एलटीसीजी गेन है, इसमें से setoff हो सकता है एसटीसीएल हो सकता है, गेन है। इसके बाद एसटीसीजी, इसमें से setoff अगर मैं करना चाहूँ एलटीसीएल तो सर नहीं हो सकता, मतलब लॉन्ग टर्म से शॉर्ट टर्म। अगर हाँ शॉर्ट टर्म का लॉस होगा, अगला देखना मैंने यहाँ पे क्या कहा था, देखो शॉर्ट टर्म का अगर लॉस है तो लॉन्ग टर्म से setoff हो रहा है, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म का गेन है तो वो लॉन्ग टर्म लॉस से setoff नहीं होगा। सर अगर एलटीसीजी हुआ तो एलटीसीजी और एलटीसीएल हुआ तो सर हो जाएगा, और अगर एसटीसीजी हुआ और एसटीसीएल हुआ तो ये भी हो जाएगा। इस चार के अलावा कोई केस ही नहीं बनता सर, इस चार के अलावा। और मैंने सिंपल सा कर्क में ये कह दिया कि किससे क्या setoff होगा। एक और एक्सेप्शन इसका आया अमेंडमेंट के through, exception number 3, loss from house property, यानी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस भी setoff नहीं हो सकता। देखो मैं एक चीज पहले क्लियर कर दूँ, अगर मैंने कहीं पीछे एग्जाम्पल के अंदर मैंने लॉसेस लिया हो ज्यादा, तो जस्ट एक एग्जाम्पल था, लेकिन मैं यहाँ पे बताऊँगा कि लॉस भी setoff नहीं हो सकता। लॉ कहता है सर लॉस जो है ना 2 लाख रुपए से ऊपर setoff तो होगा। Loss from house property can be set off from other head Up to 2 lakh only. Sir example ले लेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं सर बिजनेस, बिजनेस का इनकम है 5 लाख का, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है सर 4 लाख रुपए का। कायदे से देखा जाए तो मैंने शायद पिछले एग्जाम्पल में इसको सेट ऑफ करके दिखा दिया होगा, जस्ट एक एग्जाम्पल समझा रहा था क्योंकि हर जगह पे बताने की जगह होता है कहां पे क्या बताना है। तो सर यहां पे हाउस प्रॉपर्टी 4 लाख का, यहां पे हम लॉ के हिसाब से सर अगर मैं इसका आंसर लिखूं तो आपका बिजनेस इनकम जो होगा, बिजनेस इनकम होगा 3 लाख, बिजनेस का इनकम होगा प्रॉफिट, और carry forward हो जाएगा लॉस 2 लाख रुपए। इसने बोला सर लॉस को setoff नहीं कर सकते 2 लाख से ऊपर, ऐसा नहीं बोला कि इसको carry forward भी मत करना, carry forward तो कर सकते हो सर। एक और एग्जांपल देखिए, बिजनेस प्रॉफिट 10 लाख, एचपी वन प्रॉफिट 3 लाख, एचपी टू लॉस 8 लाख। ठीक है, अब सर यहां पे हमें अगर इनकम निकालना हो आंसर, पहले हम सेम, पहले सेम सेम चलेंगे। तो सर एचपी का, एचपी का देखा जाए तो एचपी वन का प्रॉफिट 3 लाख और एचपी टू का लॉस 8 लाख। स्टिल अभी हमारे पास 5 लाख रुपए का क्या है, लॉस है। सर बिजनेस में, बिजनेस के अंदर देखा जाए तो 10 लाख का प्रॉफिट है, तो ऐसा नहीं 5 लाख पे दोगे, इसमें से 2 लाख ही setoff कर सकते हो, यानी 8 लाख आपका बिजनेस का रहेगा प्रॉफिट। बाकी जो बच गए ना आपके यहाँ पे देखो, 2 तो इससे setoff हो गए, बचे कितने, 3, तो carry forward हो जाएगा हमारा 3 लाख, carry forward हो जाएगा 3 लाख। पहले यहां तक देखिए, एक छोटा सा अमेंडमेंट इसके अंदर, ये अमेंडमेंट है सर, ये पहले सेक्शन अमेंडमेंट आया हुआ है, तो शायद सैलरी का एक क्वेश्चन था, एक स्टूडेंट ने मेरे से डाउट भी पूछा था, सर आपने एचपी का लॉस वहां पे शायद ज्यादा setoff कर दिया था, तो इस अमेंडमेंट से उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। शायद एक क्वेश्चन आया था बीच में, पूछा भी था मेरे से, मैंने बोला जब वो करेंगे तो हम क्लियर कर लेंगे उसको, दिक्कत नहीं है सर। अब आता है यहाँ पे ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम।
सर आप बताइए, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस जो होता है वो मैक्सिमम तभी होता है जब सेल्फ ऑक्यूपाइड रहा हो और वहाँ पे इंटरेस्ट का पेमेंट जा रहा हो। बिना इंटरेस्ट के तो हो ही नहीं सकता हाउस प्रॉपर्टी में लॉस, कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि आपका अगर लोन नहीं ले रखा, इंटरेस्ट नहीं ले रखा तो एनएवी जीरो, लोन है ही नहीं तो वो भी जीरो, और घर किराए पे दे रहे हो तो एनएवी कुछ भी आएगा, लोन नहीं है तो नहीं है, तो लोन ही है सबसे बड़ा। न्यू रिजिम तो लोन के खिलाफ है। न्यू रिजिम कहता है सर हम आपको तो ट्वेंटी फोर बी देंगे ही नहीं, इंटरेस्ट का देंगे ही नहीं। न्यू रिजिम कहता है सर आप ट्वेंटी फोर बी हम नहीं देंगे आपको, अगर न्यू रिजिम आप अगर ऑप्ट करते हो तो ऐसे सिचुएशन में अदर हेड से भी setoff जो दो लाख कर रहे हो ना, ये भी करने नहीं दिया जाएगा आपको। अगर आपने न्यू रिजिम ऑप्ट कर लिया है तो आप जो ये दो लाख भी setoff कर पा रहे हो ना, ये नहीं दिया जाएगा। सेम हेड से तो आप setoff करो, अदर हेड से setoff नहीं कर सकते। carry forward अलाउड है, आप carry forward क्या कर सकते हो, उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हो। ये न्यू रिजिम का था, चाहे इंडिविजुअल हो चाहे एच यू एफ हो। तो ये सारे एक्सेप्शन सर किसके हो गए, इंट्रा सॉरी इंटर हेड के। इंट्रा हेड का सेम हेड से कौन कौन से setoff नहीं होगा वो देख लिया, और ये देख लिया हमने इंट्रा। अब यहाँ पे कुछ एक पॉइंट आता है जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना रेलेवेंट नहीं है। कुछ लॉसेस कहता है कि लॉस को सर setoff वही करेगा जो इनकम लॉस को बियर करेगा। जैसे अगर मेरा लॉस है, मान लेते कि मेरा एक दुकानदारी कर रहा हूं, मेरे दोस्त की भी दुकानदारी है, मैंने कहा मेरा भी बिजनेस लॉस है, तू बिजनेस कमा रहा है, एक काम करता हूं मैं अपना लॉस तेरे को दे देता हूं। यानी मैंने अपना लॉस अपने फ्रेंड को बोला दे दिया, बिजनेस वगैरह कुछ खरीदा उरीदा नहीं है, बस मैंने अपना लॉस दे दिया अपने फ्रेंड को। तो ऐसे गवर्नमेंट कहती है ऐसे लॉस नहीं हो सकता, लॉस को setoff करने का राइट उसी पर्सन को है जिसका लॉस हुआ है। समझ रहे हो बात आप, जिसका लॉस। लेकिन कुछ इसके भी एक्सेप्शन है सर। एक्सेप्शन क्या है, अब फादर है, फादर के बिजनेस से लॉस हुआ, ये बिजनेस किसको ट्रांसफर होगा, बेटे को। तो लेकिन बेटे ने तो लॉस नहीं किया, इनहेरिटेंस में मिला उसको, वो loss can be set off. Amalgamation company, एक कंपनी दो कंपनी जुड़ जाती है, जैसे वोडाफोन और आइडिया दोनों मिल गए आप, तो आइडिया का बहुत सारा लॉस था, वोडाफोन ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया, कर सकता है। वो तभी पॉसिबल है जब मान लेते हैं, तब पॉसिबल है। वैसे ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है नहीं। जैसे मान लेते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड और P Q R limited, sir इसका लॉस पांच सौ करोड़ का और इसका प्रॉफिट एक हजार करोड़ का। सर ये आपस में setoff तभी कर सकते हैं क्योंकि कंपनी और बिजनेस अलग-अलग हो गए। अगर इसका सेम शेयर होल्डर इक्यावन परसेंट यहां मूव हो जाए यानी अब जब कंपनी बिकेगा तो ये कंपनी इसको पेमेंट करेगा ना कुछ ना कुछ, तो ये कंपनी कहेगा मैं तुम्हें शेयर्स ही दे रहा हूं अपनी कंपनी के, और सेम जितना यहाँ पे मान लेते हैं 500 करोड़ का है तो 500 करोड़ का इक्यावन परसेंट शेयर होल्डिंग इस कंपनी में सेम एग्जिस्टेंट कन्वर्ट हो जाए, तब आप setoff कर सकते हो, 500 करोड़ पे दोगे। अगर इक्यावन परसेंट नहीं कर रहे तो setoff नहीं कर सकते। कुछ एक रूल है, छोटे से पॉइंट से आप बुक के अंदर पढ़ सकते हो उसको। बाकी जो एग्जाम में आता है, एग्जाम में आता है आपका रूल setoff करने के, और हर किसी के अपने रूल है। हाउस प्रॉपर्टी के अलग है, स्पेसिफाइड बिजनेस अलग है, स्पेकुलेटिव बिजनेस अलग है, ओइंग मेंटेनिंग अलग है, और सर एक और कौन सा था हमारा नॉर्मल बिजनेस अलग है, और साथ के साथ हाउस प्रॉपर्टी का मैंने बता ही दिया। सर इसके बाद एक पॉइंट बचता है अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन वाले पॉइंट को मैं पीजीबीबी के अंदर कवर करूंगा, वहीं पे मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर मैं बोलूं कि अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन को हम अनलिमिटेड लाइफ तक carry forward कर सकते हैं और सारी बातें बता दूं तो आपका क्वेश्चन एक ही होगा, सर अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन होता क्या है पहले ये तो, और अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन बताने के लिए मुझे पूरा P and L profit and loss समझाना पड़ेगा, तो इसलिए इसको कहां लेके जा रहे हैं हम पीजीबीबी में। अब लाइफ की बात करते हैं, किस किस का क्या लाइफ है, एक बार मैं नॉर्मली बताता हूं। हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को मैंने बताया नहीं अभी, मैं बता देता हूं, उसको लिख भी दूंगा। अब यहां पे किस किस चीज के रूल है मैं लिख देता हूं एक बार। एक है हाउस प्रॉपर्टी, एक है नॉर्मल बिजनेस, एक है स्पेसिफाइड बिजनेस, एक है स्पेकुलेटिव बिजनेस, अरे एक है हॉर्स रेस। देखो हालांकि मैं चाहूं तो जो मैंने चार्ट बना रखा है उससे क्विकली समझा सकते हैं, लेकिन मैं लिख दूंगा तो आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा। सर पहले हम एचपी की बात करते हैं। एचपी की बात करते हैं। अगर एचपी से लॉस हुआ तो रूल क्या कहता है सर? सबसे पहले आप करो इंटर, फिर then, सॉरी पहले करो इंट्रा, पहले करो इंट्रा, देन क्या करो इंटर, और मैक्सिमम कितना हो सकता है इंटर से? दो लाख। अब सर आईटीआर की बात करते हैं। सर आईटीआर फ़ाइल करना क्या है सर? आईटीआर फ़ाइल करना नॉट मैंडेटरी कह सकते हो, ड्यू डेट के बाद भी फ़ाइल करेंगे ना तो हाउस प्रॉपर्टी एक ऐसा ऐसा है जहाँ पे आपको लॉस carry forward करने दे दिया जाएगा। लाइफ की बात करें तो सर लाइफ इसकी आठ साल है। ये कुछ पॉइंट आपको याद रखना है थ्योरी में। सर अब बात करते हैं आपका स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी वाला। सर लॉस को carry forward किया जा सकता है, पहले आपका होगा इंट्रा, और इसमें इंटर हो सकता है क्या? इंट्रा के साथ इंटर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। इंट्रा भी क्या होगा? Within same type of business. ITR file करना सर यस मैंडेटरी है ड्यू डेट के बाद। लाइफ कितनी है? नो लिमिट है सर, ठीक है। इसके बाद आ जाता है speculative, speculative business. Speculative business का लॉस पहले क्या करोगे, यानी मैं इसके बारे में अगर कहूँ तो रूल लगता है हमारा बिल्कुल सेम सर, इसके अंदर आईटीआर बिल्कुल सेम सर, लाइफ इसकी चार साल है। इसके बाद हम बात करें normal business, sir normal business के अंदर आपका यहाँ पे पहले क्या होगा, intra then inter, sir same ITR file करना है इसकी लाइफ। अब आ जाते हैं ओइंग एंड मेंटेनिंग, मैं रफली लिख रहा हूं, चार्ट अभी दिखा दूँगा। ओइंग एंड मेंटेनिंग के अंदर सर यहाँ पे क्या होगा हमारा, ये वाला जो सेम है ये उठ के आ जाएगा यहाँ पे, यानी आप इंट्रा करेंगे लेकिन इंट्रा में भी सेम टाइप ऑफ बिजनेस से ही करेंगे, यानी आपका owing and maintenance horse race वाले भी होना चाहिए। आईटीआर सर फाइल करना है, लाइफ सर। इसके बाद सीजी कैपिटल गेन सेम रहेगा, लेकिन पहले यहाँ पे क्या होगा इंट्रा, उसके अंदर भी रूल को देखेंगे और आईटीआर फाइल करना है, और यहाँ पे लाइफ एट ईयर। मैंने बकायदा ये चार्ट मैंने आपके देखिए पेपर में अभी मैं टेन ईयर के अंदर क्या क्या क्वेश्चन आए उसकी भी मैं बात करूँगा। सर दोबारा बता दो तीन लाख कैसे, अरे तीन लाख की बात कर रहे हैं अभी बता देते हैं। हम्म हाँ वो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, वो मैंने करेक्ट नहीं करा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। ऑनर्स में भी वही होगा क्योंकि चार्ट तो एक ही जाता है, अलग अलग है दिखा, फिर उनका उनका टाइपिंग एरर रहा होगा।
हाँ इसमें ना टाइपिंग एरर रह गया होगा। चलो इसके बाद एक और लाइन डाला है कि कंटिन्यू होगा नहीं होगा। चलिए फटाफट यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, सब कुछ समझ में आ रहा है, चैप्टर बिल्कुल हो जाता है खत्म। आप चाहे किताब से पढ़ लीजिए, गिरीश आहूजा किसी भी बुक से पढ़ लीजिए, मैंने एक एक पॉइंट डिस्कशन कर लिया है। अब सर अब देख लेते हैं टेन ईयर में किस तरीके के सवाल आए थे और उसके आंसर कैसे लिखने हैं। लास्ट टेन ईयर निकाल लेते हैं सर, टेन ईयर, टेन ईयर ये रहा। ऑनर्स वाले बच्चे बताओ पेज नंबर क्या है? फिफ्टीन? फिफ्टीन तो नहीं होगा। अच्छा हाँ बिल्कुल यहीं आसपास ही है, मेरे पास थोड़ा अलग होता है। सर देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, कहता है setup and carry forward losses. ठीक है सर, अब जो बच्चे यहाँ पे देखिए कहता है what are the provision regarding set off and losses under the income tax. भाई अब एक चीज मैं बताऊँ ना, तो जो हम यहाँ पे आंसर लिखते हैं ना, आंसर हम ओवरऑल लिखते हैं, कभी भी इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा ही नहीं, ये पूरा चैप्टर है सर। कहता है what is the provision giving the set off losses under income tax act. Income tax में सेट ऑफ लॉसेस के क्या प्रोविजन है, पूरा चैप्टर है ये। तो आपको इसमें से क्या क्या वैसे एग्जाम में आया हुआ है। सबसे पहले set off loss within a same head, सत्तर, सत्तर के बारे में सारी बातें बता दी, और इसके बाद कुछ इसके एक्सेप्शन केसेस आ गए। क्या क्या एक्सेप्शन केसेस आ गए देखते जाइए। अरे चल जाओ, स्पेकुलेटिव हो गया, स्पेसिफाइड थर्टी फाइव एडी हो गया, लॉस क्रॉस पजल गेम हो गया, लॉटरी वाला हो गया, लॉटरी इसी में ही आ गया सारा ये। इसके बाद however loss from owing maintaining, सारा कुछ जो मैंने बताया वो चीजें मैंने लिख दिया है। Set off losses one head against another head इकहत्तर, यानी आपका inter head set off. Example दे दिया, इसके अंदर भी एक्सेप्शन कुछ होंगे जो कि यहाँ पे लिख दिया है, स्पेकुलेटिव बिजनेस, ये सारे हमारे दूसरे हेड से setoff नहीं होंगे। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का बता दिया सर, इससे setoff होगा, लॉन्ग टर्म किसी से भी हो सकता है, मतलब लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म से होगा, शॉर्ट टर्म किसी से भी होगा। बिजनेस एंड प्रोफेशन से क्या है, तो ये आप क्वेश्चन पढ़ेंगे ना तो नॉर्मली समझ में आ जाएगा। अब अगला आता है, ये क्वेश्चन ऐसे आता है एग्जाम में, sir what are the provision regarding set off of the following item, ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस का बताइए sir, long term capital loss सिर्फ लॉन्ग टर्म से ही होगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है, आंसर खत्म।
कहता है शॉर्ट टर्म का बताइए, शॉर्ट टर्म किसी से भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म से भी, तो इसके रूल बताने, तो रूल कैसे बताने वो भी बताने। इसके अंदर आठ साल है, इसका आईटीआर फाइल करना जरूरी है, सारी बातें बताना होगा। तो यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई है। Third question, what are the provision regarding set off carry forward the long term capital loss, speculative business, lottery business, activity owing and maintaining. इस बार जो आने के चांसेस बनते हैं ना वो हाउस प्रॉपर्टी वाले बनते हैं ज्यादा, अमेंडमेंट उसके अंदर आया हुआ है। कितने का, दो लाख वाला अमेंडमेंट बताया ना, तो वो अभी पिछले साल ही अमेंडेड हुआ था वो, तो वो आया हुआ है, तो इसकी वजह से हाउस प्रॉपर्टी वाला ज्यादा बनता है। मैं तो दिखा रहा हूँ कि देखिए सर आपको समझ आ रहा है ना कि कैसे आंसर लिखेंगे, एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन ये setoff, ये आंसर है, आंसर को तो देखिए मैंने बता दिया, बाकी आप पढ़ेंगे वो तो। Explain the provision regarding the carry forward non speculative losses, कहता है explain the provision related set off carry forward of non speculative losses, यानी नॉर्मल बिजनेस की बात कर रहा है। यहाँ पे आप देख लीजिए, इसमें घुमा के पूछा थोड़ा। Explain the carry forward business losses, कौन से business losses, provision simple business loss है, आप यहाँ पे बता सकते हो सारा। Sir write a short note carry forward and absorb depreciation, मैं इसे अलग से करूंगा, इंपॉर्टेंट है। मुझे इस बार के दो सवाल आने के चांसेस लगते हैं, एक हाउस प्रॉपर्टी और एक unabsorbed depreciation. Explain house property, देखिए हाउस प्रॉपर्टी का आया हुआ भी है सर। यहाँ पे जो हाउस प्रॉपर्टी वाला लॉस है ना, इसके अंदर दो लाख वाला प्रोविजन मैंने नहीं डाला शायद, तो एक बार देख लीजिएगा, वो थोड़ा सा टाइपिंग एरर रह गया हो या अमेंडेड नहीं हुआ, तो जिन बच्चों के पास टेन ईयर है स्पेशली ध्यान देंगे यहाँ पे दो लाख वाला, या फिर आप गिरीश आहूजा के बुक से प्रॉपर पढ़ लेंगे, सिर्फ यहाँ पे दो लाख वाली पॉइंट को डालना और पड़ेगा। Sir loss head against the under head, आपके फिर से वही आ गए, loss under the head of income can be set off against income under any other head, income same, तो इंटर हेड setoff के बारे में पूछ रहा है। चलिए सर एक बार जो आपको चार्ट देखना है, प्रोग्राम के अंदर थोड़ा सा एट ईयर दे दिया है, दे क्यों दिया है सर, टाइपिंग एरर रह गया होगा। सर इकहत्तर B house property unabsorbed loss या फिर सिंपल लॉस है, हाउस प्रॉपर्टी रूल कहता है loss allowed to be set off and still there it loss can be carry forward. यहां पे आगे कहता है, यहां पे दो लाख वाली बात लिख लीजिएगा, दो लाख रुपए वाली बात आप लिख लीजिएगा तो बेटर रहेगा, यहां पे मिस रह गया मेरे से, ठीक है। चलिए सर, कंडीशन बिफोर और आफ्टर, देखिए पहले करो बाद में करो फर्क नहीं पड़ता, टाइम लिमिट एट ईयर। अरे चलिए चलिए एक ही पेज पे देख लेते हैं। अगला है sir business loss. Business loss क्या कहता है? Loss allowed to be set off intra head, in case of there will be loss it will be carry forward. यानी बिजनेस लॉसेस का है, पहले आप क्या करोगे, इंट्रा हेड है और अगर फिर भी बचता है तो carry forward कर दोगे। बिफोर ऑन ड्यू डेट मतलब बिफोर पहले ही फाइल करना है, आठ साल लाइफ है। Speculative business loss, speculative business, business का can be set off only the against income from the other specified, sorry speculative मैंने पढ़ दिया, other specified business, if still there is loss then it will be before due date रहेगा, आठ साल रहेगा, चार साल, अच्छा यहाँ एरर रह गया, इसे चार साल करिए। Loss from specified business 35 AD, इसके अंदर देखिए अनलिमिटेड है, कोई लिमिट नहीं है, सेम प्रोविजन था। इसी तरीके से आपका 74 और 74 बी है हमारा किसका, ओइंग एंड सेक्शन रखना, अगेन मैं बोलूँगा याद रखना मैंडेटरी नहीं है, आप एक बार देख लीजिए, कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हैं। हाउस प्रॉपर्टी वाला टेन ईयर में नहीं है सर, हाउस प्रॉपर्टी वाला क्वेश्चन टेन ईयर में, प्रोग्राम की टेन ईयर में नहीं है। मैं क्वेश्चन अलग से डाल दूँगा हाउस प्रॉपर्टी वाले, जो क्वेश्चन देखो मैंने कहा है कि अभी पहले पंद्रह तारीख के बाद मैं थ्योरी के जो इंपॉर्टेंट थ्योरी, जैसे मैंने बोला इस चैप्टर में से सर मुझे ये लगता है, तो कुछ बीस क्वेश्चन, पंद्रह से बीस थ्योरी के क्वेश्चन मैं आप सभी को दूँगा जिसमें से प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहता है। जैसे इस चैप्टर में से house property and absorb depreciation, पिछले वाले में से बच्चे वाला माइनर चाइल्ड, और फिर सैलरी में से जो होगा वो, कैपिटल गेन में से जो आएगा डिफरेंस आएगा शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के बीच में। तो हर चैप्टर में से कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जामिनर का की रहता है। तो करीब बहुत लिमिटेड बीस क्वेश्चन मैं बनाऊँगा, बीस से बाईस, जिसके अंदर आपका सारा का सारा लगभग आने के चांसेस होगा। वो बीस से बाईस तो आपने करने ही करने हैं, साथ के साथ अलग से जो आपको टाइम मिलेगा मैं बोलूँगा ये लेस इंपॉर्टेंट है, उसको भी पढ़ के जाना है, जो कि प्रैक्टिकल के बेसिस पे ही रहेगा। देखो हालाँकि ये था दोनों थ्योरी चैप्टर, तो थ्योरी चैप्टर मैं इसलिए बोल रहा हूँ टेंशन मत लो, एक बार मैंने आपको समझा दिया तो मेरे हिसाब से सारा क्या हो गया, समझ में आ गया। जब समझ में आ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है सर, लिखने में भी दिक्कत नहीं, आप कोई सी बुक उठा के पढ़ लो, चाहे सिंघानिया पढ़ लो, चाहे आप गिरीश आहूजा पढ़ लो, चाहे अदर कहीं से भी पढ़ लो, आपको समझ में आएगा सर हाँ ये ये बातें लिंक कर पाओगे उसको, ठीक है। सर प्रीवियस चैप्टर के डाउट कब लोगे? अलग से चैप्टर का डाउट लेंगे। आज आपका दो पार्ट छोटे छोटे से और डालना है मुझे आईटीआर फाइलिंग का, और फिर कल होता है तो कल सुबह दस बजे रख लेता हूं मैं। कल सुबह दस बजे मैं आ, क्वेश्चन कुछ रिकॉर्ड कर लूँगा, ऑनर्स वाले क्वेश्चन जो बुक के थे जो सही भी करवाने थे।
सर एग्जाम्पल एक बार फिर रिपीट कर दो। अंशु का आया है कि एग्जाम्पल रिपीट कर दो sir, amount set off explain फिर से। सर इकहत्तर बी में दो लाख मैक्सिमम लिमिट है क्या? यस, दो लाख रुपए मैक्सिमम लिमिट है setoff करने का, उसके बाद carry forward हो सकता है। हर्षित का डाउट क्या था? हर्षित आप कह रहे थे सैलरी में डाउट था, किसका डाउट था बताइए। कॉल कब कर सकते हैं? कल है टीटीएस, कल, क्योंकि जब कॉल मेरे पास जो अरेंज होता था वो दो स्टाफ चले गए छुट्टी पे, तो मुझे भी पता नहीं चल पा रहा है कॉलिंग का। मैं कल, कल एक बजे बात करते हैं, जिसका डाउट है एक बजे मैं एसएमएस डाल दूँगा एप्लीकेशन के चैट में आपके टाइमिंग एक बार शेड्यूल देख के। हाँ कल ले लेंगे डेफिनेटली। सर आपने सी चार्ट लिखा है वो देखिए, और ये सारे जितने भी चार्ट है ना ऑलरेडी आपके एप्लीकेशन के अंदर डाल दिए हैं, आप वहाँ से भी लिख सकते हैं। कुछ चीजें एडिट कराए, इस बात का ध्यान रखना आप, मैं दोबारा चार्ट उसको एडिट करा के डाल दूँगा। Sir please explain loss from trading in derivative non speculative business. आपका ट्रेडिंग से जो लॉस होगा, डेरिवेटिव भी आपका स्पेकुलेटिव बिजनेस में आएगा। अगर नॉन स्पेकुलेटिव है तो नॉर्मल बिजनेस के तरीके से ट्रीट किया जाएगा, अगर ब्रोकर है तो उसके लिए नॉर्मल बिजनेस माना जाता है। क्लास नहीं, मैं डाउट के लिए बोल रहा हूं, मैं डाउट के लिए कॉल कर लेना आप। कैपिटल गेन के क्वेश्चन डाल दो। हाँ बहुत सारे बच्चों का डाउट आ गया। आपके एप्लीकेशन में है सक्षम, आप देख सकते हैं।